नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel examanubhav पर। फ्रेंड्स, आज हम पूरी डिटेल से बात करेंगे उत्तर प्रदेश कांस्टेबल भर्ती साठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों के लिए जो एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे मैं आपको थोड़े से साक्ष्य दूंगा कि क्या जो डेट आपको सुनने में आ रही है क्या सही है, जैसे कि ग्यारह फरवरी या अट्ठारह फरवरी किस तिथि को एग्ज़ाम होगा। जो भी डेट दूंगा वो ऑथेंटिक होगी और जो चीज़ें पचहत्तर जनपदों में चल रही हैं, कुछ चीज़ें कॉन्फिडेंशियल होती हैं तो वो चीज़ आपको नहीं दिखा सकते, मगर हाँ ये जो डेट है आप ये चीज़ मान के चलें, ये डेट कंफर्म है और यहाँ पे आपको एग्ज़ाम इसी तिथि में होने की प्रबल संभावना है। देखिए, हर चीज़, कोई भी चीज़ होती है वो हंड्रेड परसेंट नहीं कहनी चाहिए, एक परसेंट कभी कभी नाइन्टी नाइन परसेंट हो जाता है, तो इसलिए मैं यहाँ पे नाइन्टी नाइन परसेंट कह रहा हूँ कि इसी तिथि में एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि एग्ज़ाम कराने से पहले जब सर्कुलर जारी किया जाता है पचहत्तर जनपदों में, तब जिलाधिकारी के द्वारा विभिन्न स्कूलों में क्षमता देखी जाती है कि एक स्कूल में एवरेज कितने कैंडिडेट एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये चीज़ें, और यहाँ पे परमिशन मांगी जाती है कि कितने, क्या आपका स्कूल सही है, एग्ज़ाम कराने योग्य है या नहीं है, सीसीटीवी अंडर सर्विलांस कक्ष है आपके पास उपस्थित है या नहीं है, हर चीज़ देखी जाती है। तो इसी विषय के क्रम में ये चीज़ मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं एक कॉलेज का नाम है और यहाँ पे आपको ये भी बता दूं कि जिला विद्यालय निरीक्षक के द्वारा यहाँ पे देख सकते हैं कुछ चीज़ें कॉन्फिडेंशियल के द्वारा मैं आपको नहीं दिखा सकता। विषय आप देख सकते हैं कि पुलिस भर्ती परीक्षा की सहमत पत्र उपलब्ध कराने के संबंध में यहाँ पे मांगा गया है कि उपयुक्त विषय आपके कार्यालय के जो पत्रांक के द्वारा पाँच जनवरी दो हज़ार चौबीस के द्वारा पुलिस भर्ती परीक्षा दिनांक, अब यहाँ पे आपको मैं डेट दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ग्यारह फरवरी दो हज़ार चौबीस, अट्ठारह फरवरी दो हज़ार चौबीस को आयोजित होने वाली पुलिस भर्ती परीक्षा की सहमत प्रदान की जाती है। अब यहाँ पे जैसा कि ग्यारह फरवरी इसलिए मैं नहीं कहूँगा कि इस तिथि में एग्जाम होगा, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अभी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी कि UPPSC Uttar Pradesh public service commission का एग्जाम लगा हुआ है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अभ्यर्थी देते हैं। आर ओ ए आर ओ यहाँ पर भी लगभग लगभग आपको दस लाख अभ्यर्थी फॉर्म डालते हैं, लगभग छोड़ते भी हैं तो पाँच छः छः लाख अभ्यर्थी इस फॉर्म को देते हैं, एग्जाम में बैठते हैं, सम्मिलित होते हैं। तो यहाँ पे एक साथ यदि पैंतीस लाख अभ्यर्थी पुलिस का फॉर्म यानी एग्जाम देगा और फिर इधर पाँच से सात लाख अभ्यर्थी और यानी कि चालीस से पैंतालीस लाख, तो जो जनपदों की व्यवस्था है वो अस्त व्यस्त है, जो कि ट्रांसपोर्टेशन भी बहुत बेकार हो जाता है। काफ़ी बार तो ये भी देखा जाता है कि अभ्यर्थी पहुंच नहीं पाते अपने सेंटर पे, कन्वेंस ना मिल पाने के कारण, जैसे कि साधन नहीं मिलता है, गाड़ी नहीं मिलती है। जो अगली डेट बचती है अट्ठारह फरवरी, तो यहाँ पे मोस्ट एक्सपेक्टेड डेट यानी नाइन्टी नाइन परसेंट जो डेट होगी वो अट्ठारह फरवरी है। और जितने भी एस्पिरेंट हैं, देखिए पैंतीस लाख अभ्यर्थी फॉर्म डाल रहे हैं तो वो एस्पिरेंट तो नहीं है, एप्लीकेंट है। एप्लीकेंट एस्पिरेंट में अंतर होता है।
तो एस्पिरेंट वही होंगे जो इस तिथि को ही हंड्रेड परसेंट तिथि समझ कर ही तैयारी करेंगे। 18 फरवरी को एग्जाम है तो आप अपनी तैयारी एक फरवरी तक कंफर्म पूरी क्लियर कर लें, रिवीजन कर लें। रिवीजन करने के लिए आपके पास पंद्रह दिन बचना चाहिए, टाइम आपके पास नहीं बचा हुआ है, आपके पास मात्र एक महीना चार दिन है। अब जोड़ के देख लीजिएगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ और भी आपके आपको और भी चीज़ें दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑफलाइन परीक्षा के लिए एक प्रारूप मांगा गया जिसमें 11 पॉइंट पे चीज़ें मांगी जाती हैं। जो भी परीक्षा के अंदर उपस्थित, जिसके भी पास ये चीज़ें, जिस भी विद्यालय के पास ये चीज़ें गई होंगी उसने भी यही चीज़ उपलब्ध कराई होगी, जिसमें जनपद का नाम होता है, चिन्हित परीक्षा केंद्र का नाम पिन कोड सहित होता है, परीक्षा केंद्र के प्राचार्य का नाम या जो प्रभारी या जो भी संस्थापक होता है उसका नाम होता है, यहाँ पे ईमेल एड्रेस, दूरभाष संख्या और यहाँ पे क्षमता, जैसे इस विद्यालय की आठ सौ अस्सी क्षमता है, यानी कि आठ सौ अस्सी अभ्यर्थी इस परीक्षा केंद्र में परीक्षा दे सकते हैं। और हॉल की संख्या बयालीस है, पंक्तियों की संख्या की संख्या आठ है। अब एक यहाँ पे दस पंक्तियाँ हैं लगभग माना गया है, तो यहाँ पे एक पंक्ति में आठ बैठ सकते हैं, तो आठ है तो आठ पंच चालीस, यानी कि एक क्लास में यानी एक कक्षा में चालीस अभ्यर्थी बैठ के परीक्षा दे सकते हैं। यहाँ पे भी मांगी गई है संज्ञानित किए जाने हेतु अन्य विवरण, जैसे कि सीसीटीवी युक्त कैमरे लगे हुए हैं और भी चीज़ें हैं, जैसे कि सबसे लेटेस्ट एग्जाम जो कांस्टेबल का हुआ था दो हज़ार अट्ठारह का आया था और उन्नीस उन्नीस में एग्जाम हुआ था, उसी के आधार पर ये प्रारूप ऑफलाइन परीक्षा केंद्र की जो स्थिति है ये मांगी गई है। तो इससे क्लियर हो जाता है कि 18 फरवरी को आपका एग्जाम प्रस्तावित है, ये अंतिम तिथि है। पैंत ये लगभग लगभग पैंतीस लाख अभ्यर्थी इस परीक्षा में सम्मिलित होने की प्रबल संभावना है। तीस लाख से पैंतीस लाख अभ्यर्थी इस फॉर्म में यानी इस एग्जाम में सम्मिलित होंगे, एग्जाम देंगे। तो जो एस्पिरेंट हैं अपनी तैयारी को बेहतर कर लें, क्योंकि इतनी ज़्यादा वैकेंसी है, पहली बार आई है, ऐतिहासिक भर्ती है, साठ हज़ार दो सौ चवालीस अभ्यर्थी सेलेक्ट होंगे इस परीक्षा में। फाइनल कट ऑफ कितनी जाएगी ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, इसलिए कह रहा हूँ आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि आपको मैं 19 से 20 तारीख को कट ऑफ एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ होगी वो मैं आपको वीडियो दूंगा और संभवतः उसी के आसपास आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी, क्योंकि डेढ़ सौ प्रश्न होंगे, डेढ़ सौ प्रश्न में आपको कितने प्रश्न करने हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको मोटी मोटा ये समझना है कि दो रुपए का एक आपका प्रश्न है, तो यदि आपने कोई भी गलती की, गलत प्रश्न टच किया, तो आपका निगेटिव मार्किंग जो भी है पचास पैसा आपका चला जाएगा आपके खाते से, तो ये समझ सकते हैं। तो ये भी आपको फूक फूक के कदम रखने हैं और तीन सौ मार्क्स की ये परीक्षा होगी, यानी तीन सौ नंबरों की एक परीक्षा होगी। और अभी जो मैं आपको कट ऑफ इसलिए नहीं बता रहा हूँ कि जो चीज़ें हैं वो थोड़ा प्रीवियस ईयर कट ऑफ को देख के ही मैं यहाँ पे निकालूंगा, और जो भी दूंगा वो पाँच से बस पाँच नंबर आगे पीछे होगा, हो सकता है एक दो नंबर हो, मगर उतनी ही आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी। और आपको सभी प्रश्न नहीं टच करने हैं, जितने भी क्वेश्चंस आए वही क्वेश्चन टच करें, क्योंकि माइनस मार्किंग है। और जितना ज़्यादा आप एक्यूरेसी अच्छी रखेंगे, सिलेक्शन की संभावनाएं उतनी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो यही जानकारी है आपको हमारे चैनल के माध्यम से दी जा रही है, तो इसलिए कह रहा हूँ चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी मैं यदि वीडियो डालूंगा पुलिस भर्ती से संबंधित तो आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। नोटिफिकेशन आपको दबाना होगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आप नहीं दबाएंगे तो आप तक वो वीडियो नहीं पहुँच पाएगा। तो यही जानकारी है, और भी जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ जाएं। चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पर जाके आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं। वहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो कि स्टडी कंटेंट होगा, जो कि हिंदी होगा, जीके होगा, सैंतीस से अड़तीस यानी पचहत्तर क्वेश्चन वहीं से आपको देखने को मिलेंगे। इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं देखने को मिलेगा। यदि आप में जुनून है तो उन्हें पढ़ के जाइएगा एग्जाम से पहले, तब एग्जाम देके आइएगा, तब आप मुझसे बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन फंसे हैं हमारे कंटेंट से, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। पढ़ना अवश्य आपको पड़ेगा, क्योंकि देखिए मैं वर्किंग पर्सन हूँ, पढ़ा तो सकता हूँ मगर समय का अभाव है। यदि मैं आज एक वीडियो डाल दिया तो फिर आप मुझसे कहेंगे रेगुलर डालिए, तो वो चीज़ मैं कर नहीं पाऊँगा अभी, क्योंकि क्लियर कट बात करता हूँ मैं। झूठ बोल के आपसे कह दूँ कि मैं रेगुलर डालूंगा, तब भी आप आशा लगा के हमारे वीडियो को रखेंगे, तब भी आपका नुकसान होगा। तो कहीं भी पढ़ रहे हैं आप, मन लगा के पढ़ें, समय ज़्यादा से ज़्यादा दें। इसलिए मैं पीडीएफ फॉर्मेट में आपको दूंगा, तो एग्जाम से पहले या डाइजेस्ट करें धीरे धीरे, तो मैं एक फरवरी तक आपको हिंदी का और जीके का पूरा मटेरियल दे दूंगा, उससे बाहर नहीं देखने को मिलेगा। यदि आप दो से तीन दिन में वो चीज़ें पढ़ लेते हैं तो डेफिनेट आपको और कुछ नहीं पढ़ने की ज़रूरत है, जीएस और हिंदी वहीं से क्लियर हो जाएगी। Thank you.